इसमिना इबरह्मान इबरहीम, असलामलकुम स्टूडेंट्स, टॉपॉलोजी का थर्ड लेक्चर आज हमारा, तो प्रीविएस लेक्चर में हमने कुछ टॉपॉलोजी ही डिसकस की थी, आज हम कुछ इसकी डेफिनिशन कर लेते हैं, जो कि next हम यूज़ करेंगे, जिससे related हम ठेरम्स करेंगे, तो फिर्स्ट जो डेफिनिशन है वो है नेबरहूट ओफ ए पॉइंट, तो नेबरहूट ओफ ए पॉइंट की डेफिनिशन है, अगर हम इसका कोई नेबरहूट बनाएं, तो वो एक ऐसा सेट बनता है, सेट सबसेट होगा, जो सेट इसका नेबरहूट बनेगा, वो इटसेल्फ भी सबसेट होगा एक्स का, अब जो सबसेट होगा एक्स का, वो उसके लिए कंडिशन क्या है, कि वो कॉंटेन करें कोई ओपन सेट यू, वो u ऐसा open set a contain करें जिसमें x b हो तो इसको हम x को कहते हैं इसका इसका neighborhood set है तो mathematically इसको गर हम explain करें तो वो यह है कि a neighborhood है neighborhood of x किस कब है यह जब इसमें कोई open set contain करेगा वो open set इस तरह का होगा जिसमें वो element x itself भी हो where u is an open set of topological space x इसकी example कर लेते हैं ताकि आपको इसकी मजीद समझ आ जाजए so example है कि x हमारे पास define है a, b, c, d, e, and f और इसकी topological space में कुछ sets given है हमने find करना है find neighborhood of a point a in x यहाँ वे point a given है x का जो point a है उसके लिए हमने neighborhood find करना है neighborhood की definition के according क्या है neighborhood एक ऐसा subset होगा इस x का जिसमें कोई open set यहाँ से topological space के जितने भी elements होते हैं तो आपको पता है कि वो सारे open होते हैं topology के elements, topology को जो sets हैं तो कोई एक ऐसा open set यहाँ पर exist करेगा जिसमें यह a itself भी exist करेगा तो हम पहले तो कोई इसका subset ले लेते हैं x का since a in x, so हम a suppose कर लेते हैं set a suppose कर लेते हैं a, b and c यहाँ से इस x का कोई भी एक subset ले लिया अब हम यह check करना चारें क्या यह neighborhood है इस a का अब इसको check करने के रिए क्या करना पड़ेगा हमें कोई एक ऐसा open set यहाँ से डूढ़ना पड़ेगा जो के इसमें contain भी करें और वो इस point a को भी अपने अंदर contain करें तो अगर हम यहाँ पे check करें तो देखें a एक ऐसा open set है जो इसमें भी contain करता है यह पूरा open set इसमें contain करता है इसका sub set है और a ऐसा element है जो इस set open set का भी element है तो इस तरह से यह condition fulfill होगी a is element of open set and open set contains in a so this set a is neighborhood of point a in x अब यहाँ पर यह बात है कि क्या एक ही neighborhood यहाँ पर exist कर सकता है तो एक से ज़ादा भी exist कर सकते है maybe इसका कोई और अगर हम sub set लें तो वो भी इसका जो है वो neighborhood बन जाए तो neighborhood system of a point x in x is a set अब जितने भी neighborhood है अगर हम सब को combine करके एक set बना दें तो उसको हम denote करते है n of x consisting of all the neighborhood of a point x in x इसकी example देख लेते है find neighborhood of point 1 over 2 in r अगर रियर line का एक point हमारे पास given है 1 over 2 इसके हमने neighborhood find करना है तो इसका neighborhood find करने के लिए हम ये कहते है कि 01 जो हो इसका neighborhood है अगर 01 इसका neighborhood कैसे है अगर 01 इसका neighborhood है ये real line का तो आपको पता ही है आप यहां पे है कि अगर ये तो subset बन गया तो इसमें एक open set ऐसा exist करना चाहिए जो कि इसमें पूरे का पूरा contain भी करें और 1 over 2 भी उसमें exist करें तो अगर हम देखें तो 1 over 4 and 3 over 4 ये ऐसा open set है जो इसमें contain भी करता है और 1 over 2 भी इसका element है, इसका member है इसके लवा और भी बहुत सारे हो सकते हैं तो अब कोई भी यहां पर बना सकते हैं नेक्स्ट इस नेबर्वूड क्राइटेरिया उसी definition को जैस्ट हमने simplify किया है let x to be a topological space and u be a neighborhood of point x if a is any subset of x such that u is subset of a then a is neighborhood of x a को neighborhood of x कहेंगे अगर u कोई open set है और वो contain करता है x में और x उसका element है next definition is limit point जिसको हम accumulation point clear cluster point b कहते हैं so limit point की definition के according क्या है let a be a subset of topological space कोई एक subset इसका ले रेते हैं point x in x is set to be a limit point of a if every open set u containing x contains a point of a different from x इसमें क्या है कि कोई ऐसा open set इसमें exist करना जाहिए जिसमें x के इलावा भी कोई element common हो set a जिसके लिए हम limit point जो है वो चेक करने जा रहे हैं उसमें इस point x के इलावा भी u और a का अगर intersection करें तो x के इलावा भी कोई common point होना चाहिए इसको कर mathematically देखें तो क्या बनता है u intersection a minus x it means कि मैंने x को इसमें से निकाल दिया इसको compliment ले लिए so u intersection a is non empty अगर मैं x को निकाल जो हूँ इसका मतलब है कि x के लावा भी इसको कोई common point होना चाहिए so इसकी एक example देख लेते है x given है a given है a कोई set define है इसी तरह topological space given है topology यहां पर define है हमने यहां पर find करने है limit point for a अब देखें limit point of a find करने के लिए हम क्या करेंगे a का हर open set के साथ intersection लेंगे और check करेंगे कि क्या उसमें एक से ज़्यादा जो है वो कोई common point पाए जाते है अगर एक से ज़्यादा common points हुए तो फिर उसको उसका limit point बन जाएगा so इसकी example का solution देख लेते है पहला हमने उसमें set ले लिया a का intersection करना है a जो set set given था a, a, b and c मैं a, b, c उसका set लिक लिया इसकी definition के according अब मैं यह चेक करना चाहरी हूँ क्या इसमें a के लावा भी कोई common point है तो आपको पता यह के लावा इसमें कोई common point नहीं है तो यह empty set बन गया इस तरह से a is not a limit point of a so a इसका limit point नहीं हुआ next जो open set है वो है c d अगर मैं c d का यहां पे जो है वो intersection चेक करूँ कि इसमें डोनों में common तो मुझे नजर आ रहा है c है मैं यह चेक करने जा रही हूँ कि क्या c के लावा भी कोई point है तो c के लावा आपको पता कोई भी point इसमें common नहीं है so c is also not a limit point of point of set a so जो c है वो भी set a का limit point नहीं है अब हम next जो open set ups को चेक कर लेते हैं a c d अब मैं यहां पर यह चेक करती हूँ कि क्या c के लावा या a के लावा कोई और common point है तो अगर पहले मैंने यह चेक किया कि a के लावा है या नहीं तो a के लावा जब मैंने चेक किया तो मेरे पास कौन सा आ रहा था c इसी तरह से मैं अगर c के लावा चेक करूँ तो मेरे पास एक और common point आ रहा है a its mean के d इसका limit point है because d के साथ इसका intersection जो है वो non-empty आ रहा है so d is limit point of a अगर हम remaining जितने भी open set से हम सबको check करें तो वहां से हमें पता चल जाएगा के b d और e यह तीन इसके limit points बन रहें तो इसमें यह जो हमने अभी example की है इसमें total इसकी जो है वो तीन limit points है b d and d और a और c इसके limit point नहीं है जिसकी reason आपने देख ली है कि उसका जो intersection है वो empty आ रहें तो next definition करते है which is derived set derived set basically यह होता है कि जितने भी limit points है जैसे इसमें limit points 3 बन रहें b d and e अगर मैं इन सबको set की form में लिख दूँ तो वो बन जाएगा derived set so इसकी definition कर लेते हैं let x be a topological space and a b any subset of x the set consisting of all the limit points of a is called derived set and it is denoted by a raised to part d और a compliment वो ही बात है जो मैंने भी start में बताई कि अगर तमाम limit points को मैं set की form दे दू तो उसको हम derived set कहते हैं so इसकी example देख लेते हैं example में x given है a given है और tau given है हम find करना चाहरे है drive set of this set a so इसकी इसी के लिए same यही example हमने उपर की है जहां पर हमने इसके limit points find किये थे so limit points जो है वो तीन आ रहे थे b d and e so b d and e का जा मैंने set बनाया तो वो मेरे पास बन गया इसका drive set next इसके deffinition करते हैं and next definition is of closed set open set की definition आपको पता है हम ओड़ी कर चुके हैं तो आपको पता होगा कि open set तो भूपलोजी टूपलोजी के जितने भी subset ।होते हैं वन को हम कहते है open sets अब closed set क्या है close set के भी definition हम ओड़ी कर चुके दिसको तो हम फिट से जो है वो discuss कर लेते हैं क्योंकि हम next जो इसके theorem करेंगे तो उसमें यह definition जो है वो use होगी so close set क्या है कि अगर जो open sets है उनके मैं compliment ले लूँ और वो open बन जाएं तो उसको हम कहते हैं यह closed set है तो इसकी definition कर लेते हैं that x draw be a topological space and a is subset of x a is called closed set if it's compliment x minus a is an open set in topological space so अगर किसी topological space का कोई subset a है उसको closed उस टाइम कहते हैं हम अगर उसका compliment open हो दोनों दूसरे के opposite होते हैं इसके लिए example कर लेते हैं the subset a b of r is closed अगर हमारे पास yuvial metric space हो real line के लिए की हम बात कर रहे हैं तो उसमें यह है कि अगर इस interval को देखें तो आप यह बताएं कि क्या यह interval a b जो है यह closed है या नहीं है वैसे तो आपको पता है में bracket से ही देखके पता चल जाता है यह closed है या नहीं है बट इसको हम चेक कर लेते हैं जो के हमारा criteria है तो criteria के according हम इसको चेक करते हैं कि x minus a इसका compliment ले लेते हैं इस interval का तो एक हमारा पास closed interval है next इसकी जो example एसके according क्या है a to positive infinity is closed in r तो इसको भी as it is हम इसका compliment ले लेंगे compliment लेंगे तो यह क्या बंजेगा minus infinity to a चीज़े एं open set so this is also closed a to positive infinity अब हम चेक करते हैं a b अब यह देखिए एक side से closed है दूसरी side से open है अब पहली बात तो यह कि हमें इसी का idea नहीं है कि यह open है या closed है तो अगर हम इसका compliment लेंगे तो हमें यहां पर भी हम इसको decide नहीं कर पा रहे कि यह open है या फिर closed है यह बी इसमें include है या नहीं इसकी compliment में include होगा या नहीं होगा तो यहां पर हम जो है वह decide नहीं कर पा रहे तो इस तरह से यह ना तो open है और ना ही closed है next example इसकी हम topological space के लिए कर लेते हैं अगर हम अरप सेट x गिवन है a b c d a e and f और topological space जो है वह इस तरह से define है तो आपने इसका close set find करने है इस x के लिए तो close set के भी हम definition अरड़ी जो है डिसकस कर चुके हैं कि x minus a करते है x minus a करने का मतलब है a क्या था open set so यहां पे पहला open set क्या है x तो अगर मैं इसका x के साथ कॉम्प्लिमेंट लेंगी तो क्या answer आजाएगा 5 तो 5 is a closed set जो मैं 5 के साथ x minus 5 करूंगी तो answer क्याएगा x which is also a closed set अब मैं a के साथ करूंगी x minus a इसे के लावा जितने elements से में सब एक set बनेगा जो कि close set होगा similarly x minus cd x minus cd करने से मेरे पास किया बन रहा है a b e and f is a set which is closed next is x minus b c d e f तो इसके इलावा आपको यहां से पे नज़र आ रहा है कि हमारे पास इसे बन रहा है hope so आज के lecture के आपको समझ आई होगी तो इसको अपने practice कर लेना है अगर को आपको problem होगा तो उसको हम next time पे discuss कर लेंगे ओकी जी अल्ला हाफिज बिस्म्राइब रह्माल रहीम अस्लाम अलकुम students topology का third lecture आज हमारा तो previous lecture में हमने कुछ topologies ही discuss की थी सो आज हम कुछ इसकी definitions कर लेते हैं जो के next हम use करेंगे जिससे related हम theorems करेंगे सो first जो definition है वो है neighborhood of a point तो neighborhood of a point की definition है let x be a point in topological space x a subset a of x is neighborhood of x if and only if a contains an open set u containing x x का हमने neighborhood जो है वो find करने जा रहे हैं तो हम यह कहते हैं कि x topological space का ऐसा point है कि अगर हम इसका कोई neighborhood बनाए तो वो एक ऐसा set बनता है set subset होगा वो जो set इसका neighborhood बनेगा वो itself भी subset होगा x का अब जो subset होगा x का वो उसके लिए condition क्या है कि वो contain करे कोई open set u वो u ऐसा open set a contain करे जिसमें x b हो तो इसको हम x को कहते हैं इसका topology इसका neighborhood set है तो mathematically इसको अगर हम explain करें तो वो यह है कि यह neighborhood है neighborhood of x किस कब है यह जब इसमें कोई open set contain करेगा वो open set इस तरह का होगा जिसमें वो element x itself भी हो where u is an open set of topological space x इसकी example कर लेते हैं ताकि आपको इसकी मजीद समझा जाए so example है कि x हमारे पास define है a b c d e and f और इसकी topological space में कुछ sets given है हमने find करना है find neighborhood of a point a in x यहाँ पॉइंट a given है x का जो point a है उसके लिए हमने neighborhood find करना है neighborhood की definition के according क्या है neighborhood एक ऐसा subset होगा इस x का जिसमें कोई open set यहां से topological space के जितने भी elements होते हैं तो आपको पता है कि वो सारे open होते हैं topology के elements topology को जो sets हैं so कोई एक ऐसा open set यहां पर exist करेगा जिसमें यह a itself भी exist करेगा so हम पहले तो कोई इसका subset ले लेते हैं x का since a in x so हम a suppose कर लेते हैं set a suppose कर लेते हैं a b and c यहां से इस x का कोई भी एक subset ले लिया अब हम यह चेक करना चारें क्या यह neighborhood है इस a का अब इसको चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें कोई एक ऐसा open set यहां से दूढ़ना पड़ेगा जो कि इसमें contain भी करें और वो इस point a को भी अपने अंदर contain करें तो अगर हम यहां पे चेक करें तो देखें, A एक ऐसा open set है, जो इसमें भी contain करता है, यह पूरा open set इसमें contain करता है, इसका subset है, और A ऐसा element है, जो इस set open set का भी element है, तो इस तरह से यह condition fulfill होगी, A is element of open set and open set contains in A, so this set A is neighborhood of point A in X, अब यहां पे यह बात है कि क्या एक ही neighborhood यहां पे exist कर सकता है, तो एक से जादा भी exist कर सकते हैं, maybe इसका कोई और, अगर हम subset लें तो वो भी इसका neighborhood बन जाए, तो neighborhood system of a point X in X is a set, अब जितने भी neighborhood हैं, अगर हम सब को combine करके एक set बना दें तो उसको हम denote करते हैं, N of X, consisting of all the neighborhood of a point X in X, इसकी example देख लेते हैं, find neighborhood of point 1 over 2 in R, अगर यह line का एक point हमार पास given है, 1 over 2, इसके हमने neighborhood find करना है, तो इसका neighborhood find करने के लिए हम यह कहते हैं कि 0, 1 जो है वो इसका neighborhood है, अगर 0, 1 इसका neighborhood कैसे है, अगर 0, 1 इसका neighborhood है, यह real line का तो आपको पता ही है, यह subset है, अब यहाँ पे है, कि अगर यह तो subset बन गया, तो इसमें एक open set ऐसा exist करना चाहिए, जो कि इसमें पूरे का पूरा contain भी करें, और 1 over 2 भी उसमें exist करें, तो अगर हम देखें, तो 1 over 4 and 3 over 4 यह ऐसा open set है, जो इसमें contain भी करता है, और 1 over 2 भी इसका element है, इसका member है, इसके इलावा और भी बहुत सारे हो सकते हैं, तो आप कोई भी यहाँ पे बना सकते हैं, next is neighborhood criteria, उसी definition क को जैस्ट हमने simplify किया है, let x draw be a topological space and u be a neighborhood of point x, if a is any subset of x, such that u is subset of a, then a is neighborhood of x, a को neighborhood of x कहेंगे, अगर u कोई open set है और वो contain करता है, x में और x उसका element है, next definition is limit point, जिसको हम accumulation point, clear cluster point b कहते हैं, so limit point की definition के according क्या है, let a be a subset of topological space, कोई एक subset इसका ले रेते हैं, point x in x, is set to be a limit point of a, if every open set u containing x, contains a point of a different from x, इसमें क्या है कि कोई ऐसा open set इसमें exist करना चाहिए, जिसमें x के इलावा भी कोई element common हो, set a, जिसके लिए हम limit point जो है वो चेक करने जा रहे हैं, उसमें, इस point x के इलावा भी u और a का अगर intersection करें, तो x के इलावा भी कोई common point होना चाहिए, इसको कर mathematically देखें कि क्या बनता है, u intersection a minus x, it means कि मैंने x को इसमें से निकाल दिया, इसको compliment ले लिए, so u intersection a is non empty, अगर मैं x को निकाल जो हूँ, इसका मतलब है कि x के इलावा भी इसको कोई common point होना चाहिए, so इसकी एक example देख लेते है, x given है, a given है, a कोई set define है, इसी तरह topological space given है, topology यहां पर define है, हमने यहां पर find करने है, limit point for a, अब देखें, limit point of a find करने के लिए, हम क्या करेंगे, a का, हर open set के साथ, intersection लेंगे, और check करेंगे, कि क्या, उसमें, एक से ज़्यादा, जो है, वो कोई common point पाए जाते है, अगर एक से ज़्यादा common points होए, तो फिर वो उसको उसका limit point बन जाएगा, so, इसकी example का solution देख लेते हैं, पहला हमने उसमें set ले लिया, a, a का intersection करना है, a, जो set, set गिवन था, a, b, and c, मैंने a, b, c, उसका set ले लिया, इसकी definition के according, अब मैं यह चेक करना चाहरे हूँ, क्या इसमें a के लावा भी कोई common point है, वो तो आपको पता, इस तरह से a is not a limit point of a, so, a इसका limit point नहीं हुआ, next, जो open set है, वो है c, d, अगर मैं c, d का यहां पे, जो है, वो intersection चेक करूँ, कि इसमें, दोनों में common, तो मुझे नजर आ रहा है, c है, मैं यह चेक करने जा रही हूँ, क्या c के लावा भी कोई point है, तो c के लावा आपको पता कोई भी point इसमें common नहीं है, so, c is also not a limit point of point of set a, so, जो c है, वो भी set a का limit point नहीं है, अब हम next, जो open set ups कुछ चेक कर लेते है, a, c, d, अब मैं यहां पर यह चेक करती हूँ, क्या c के लावा या a के लावा कोई और common point है, तो अगर पहले मैंने यह चेक किया, कि a के लावा है या नहीं, तो a के लावा जब मैंने चेक किया, तो मेरे पास कौन सा आ रहा था, c, इसी तरह से मैं अगर c के लावा चेक करूं, तो मेरे पास एक और common point आ रहा है, a, it's mean के d इसका limit point है, because d के साथ इसका intersection जो है, वो non-numperty आ रहा है, so, d is limit point of a, अगर हम remaining, जितने भी open set से हैं, इसमें total इसकी, जो हैं, वो 3 limit points है, b, d and d, और a और c इसके limit point नहीं है, जिसकी reason आपने देख ली है, कि उसका जो intersection है, वो empty आ रहा है, तो next definition करते है, which is derived set, derived set, basically यह होता है, कि जितने भी open points है, जैसे इसमें limit point 3 बन रहे, b, d and d, अगर मैं इन सबको एक set की form में लिख दूं तो वो बन जाएगा, derived set, so इसकी definition कर लेते हैं, let x be a topological space, and a, b, any subset of x, the set consisting of all the limit points of a is called derived set, and it is denoted by a raised to power d, और a complement, वो ही बात है, जो मैंने भी start में बताई, कि अगर तमाम limit points को मैं एक set की form दे दू, तो उसको हम derived set कहते है, so इसकी example देख लेते है, example में x given है, a given है, और tau given है, हम find करना चाहरे है, derived set, of this set a, so इसी के लिए same, यही example हमने उपर की है, जहां पर हमने इसके limit points find किये थे, so limit points जो है, वो तीन आ रहे थे, b, d and e, so b, d and e का जो मैंने set बनाया, तो वो मेरे पास बन गया, इसका derived set, next इसके, जो है, वो definition करते है, and next definition is of closed set, open set की definition आपको पता है, हम already कर चुके है, तो आपको पता होगा, कि open set जो है, वो topology के, topology के जितने भी sub sets होते है, sets होते है, उनको हम कहते है, open sets, अब closed set क्या है, close set की भी definition हम already कर चुके है, तो इसको हम फिट से, जो है, वो discuss कर लेते है, क्योंकि हम next, जो इसके theorem करेंगे, तो उसमें यह definition जो है, वो use ह है, तो इसकी definition कर लेते हैं, let x draw be a topological space, and a is subset of x, a is called closed set, if it's complement, x minus a is an open set in topology, topological space, so अगर किसी topological space का कोई subset a है, उसको closed, उस time कहते हैं हम, अगर उसका complement open हो, दोने दूसरे के opposite होते हैं, इसके लिए example कर लेते हैं, the subset a, b of r is closed, अगर हमारे पास uvial metric space हो, real line के लिए हम बात कर रहे हैं, तो उसमें यह है कि अगर इस interval को देखें, तो आप यह बताएं कि क्या यह interval a, b, जो है, यह closed है या नहीं है, वैसे तो आपको पता है, हम ब्रैकिट से ही देखके बता चल जाता है, यह closed है या नहीं है, बट इसको हम चेक कर लेते है हैं, जो के हमारा criteria है, तो criteria के according हम इसको चेक करते हैं, कि x minus a, इसका compliment ले लेते हैं, इस interval का, so r minus a, b, अगर r में से, मैं इसका compliment लोंगी, तो आपको पता है, यहां पर मेरे पास open interval 2 बन जाएंगे, minus infinity to a, union b to positive infinity, और आपको पता है, कि यह दोनों ही open set हैं, तो उनका union b open ही होगा, which is open in set, in real line, so it means a, b, जो है वो, एक हमारा पस closed interval है, next, इसकी जो example, इसकी according क्या है, a to positive infinity is closed in r, तो इसको भी as it is, हम इसका compliment ले लेंगे, compliment लेंगे, तो यह का बंजेगा minus infinity to a, which is n, open set, so this is also closed a to positive infinity, अब हम चाह करते हैं, a, b, अब यह देखें, एक side से closed है, दूसरी side से open है, अब पहली बात तो यह कि हमें इसी का idea नहीं है, कि यह open है, या closed है, तो अगर हम इसका compliment लेंगे, तो हमें यहां पे भी हम इसको decide नहीं कर पा रहें, कि यह open है, या फिर closed है, because अगर मैं इसका, यहां पे compliment लूँ, तो आप देख सकते हैं, कि इसका compliment क्या बनेगा, minus infinity to a union, अब इसके अंदर वाले interval का हमें नहीं पता कि यह B इसमें include है या नहीं, इसकी compliment में include होगा या नहीं होगा, तो यहां पे हम जो है, वो decide नहीं कर पा रहें, तो इस तरह से यह ना तो open है और ना ही closed है, next example, इसकी हम topological space के लिए कर लेते हैं, अगर हम अर पर set X गिवन है, A, B, C, D, E, and F, orthological space, जो है वो इस तरह से define है, so आपने इसका closed set find करने हैं, इस X के लिए, तो closed set के भी हम definition already, जो है, डिसकस कर चुके हैं, कि X minus A करते है, X minus A करने का मतलब है, A क्या था, open sets, so यहां पे पहला open set क्या है, X, तो अगर मैं इसका X के साथ ही compliment लोगे, तो क्या answer आ जाएगा, X, which is also a closed set, अब मैं A के साथ करूँगा, X minus A, इसे एक लावा जितने elements से में सब एक set बनेगा, जो कि closed set होगा, similarly, X minus CD, X minus CD करने से मिरे पास किया बन रहा है, A, B, E, and F is a set, which is closed, next is, X minus B, C, D, E, F, तो इसके लावा आपको यहां से पे नजर आ रहा है, कि हमारे पा हमने क्या किया है, इसका चेक यह है, X minus A, X minus A करने से यह क्या है, हमारे पास closed set बन रहा है, होपस हो, आज के lecture कि आपको समझ आई होगी, तो इसको अपने practice कर लेना है, अगर कोई आपको problem होगा, तो उसको हम next time पे discuss कर लेंगे, ओकी जी, Allah, हाफिस,